Hello friends, welcome to the study portal. Study portal में आप सबका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूं दोस्तों न्यू टीचिंग वैकेंसी के बारे में फुल इंफॉर्मेशन, यानी कि जो स्टूडेंट इंतजार कर रहे हैं कहीं पर भी टीचिंग की वैकेंसी का, यानी कि अपनी जॉब सिक्योर करने का, तो उनके लिए SOMERVILLE SCHOOL के तरफ से वैकेंसी अनाउंस हो चुकी है। जो स्टूडेंट SOMERVILLE SCHOOL में दिल्ली के अंदर अप्लाई करना चाहते हैं वो कंप्लीट इस वीडियो को देखिए स्टार्टिंग से एंड तक। आपके पास जो जो पोस्टें रहेंगी, VICE-PRINCIPAL के लिए वैकेंसी है, PGT टीचर, TGT टीचर और PRT टीचर, यानी कि इन सभी टीचिंग पोस्टों के अंदर SOMERVILLE SCHOOL की तरफ से दिल्ली में ये वैकेंसी जो है वो आउट हो चुकी है, अनाउंस हो चुकी है। इनकी जो लास्ट डेट रहेगी वो मैं वीडियो के अंदर आपको बताऊंगी, तो स्टार्टिंग से एंड तक कंप्लीट वीडियो को देखिए, आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन यहाँ से मिलेगी कि कैसे आपको यहाँ पे फॉर्म अप्लाई करना है, स्कूल की क्या वेबसाइट रहेगी, कैसे क्या क्या प्रोसेस है, स्टेप बाय स्टेप हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ऑनलाइन एप्लीकेशन की ओपनिंग डेट, यानी कि स्टार्ट कब से हुए फॉर्म, तो ये है 26 सितंबर, यानी 26 सितंबर 2024 से आपके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। Closing date of the form tenth October, tenth October तक आपको अपने फॉर्म अप्लाई कर देना है। जो स्टूडेंट टीचिंग लाइन की जॉब में टीचर बनना चाहते हैं, अपनी इस जॉब को सिक्योर करना चाहते हैं, तो 10 अक्टूबर से पहले पहले अपने फॉर्म को अप्लाई करके सबमिट कर दीजिए। ये है SOMERVILLE SCHOOL DELHI। इसके अंदर जो पोस्ट है VICE-PRINCIPAL, PGT, PRT, TGT teachers, इसके बाद है प्री स्कूल टीचर्स, उसके बाद है primary coordinator and head mistress, उसके बाद है इंडियन म्यूजिक टीचर। तो ये सभी जो पोस्टें हैं ये इस स्कूल के अंदर वैकेंट है, जिनके फिलिंग के लिए इन्होंने अपना फॉर्म निकाला है। तो आप जो भी स्टूडेंट इनकी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग आप उसको फुलफिल करते हैं तो अपने फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर लीजिए। पे स्केल की अगर बात करें तो बहुत ही अच्छा पे स्केल आपको यहाँ से मिलेगा एज पर गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग, यानी कि ये सेवंथ पे कमीशन के अकॉर्डिंग आपको डिजर्विंग कैंडिडेट को यहाँ पे सैलरीज देंगे। जैसा कि आपके गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग होता है, उसी तरह सेवंथ पे कमीशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे डिजर्विंग कैंडिडेट को सैलरी मिलेगी। ईमेल आईडी की अगर बात करें स्कूल की, आपको अपना फॉर्म या अपना रिज्यूमे मेल करना है, फॉर्म सबमिट करना है, तो ये जो है SOMERVILLE SCHOOL Vasundhara jobs dot Gmail dot com, ये आपकी ईमेल आईडी है। अब बात करेंगे अप्लाई कैसे करना है। Interested qualified candidates apply the prescribed application form available free of cost. सबसे अच्छी बात आप लोगों के लिए कि फॉर्म फिल करने के लिए कोई यहाँ पे चार्जेस नहीं लिया जा रहा है, यानी कि फ्री ऑफ कॉस्ट आप फॉर्म को फिल कर सकते हैं। 9 A M to 1 P M working days school के अंदर आपको जाना है 9 से 1 बजे तक। आप अपनी passport size photograph and relevant certificate to concern the school principal on before tenth October. तो 10 तारीख 10 अक्टूबर तक का आपके पास यहाँ समय रहेगा फॉर्म अप्लाई करने का।
अब सबसे पहले हम देखेंगे कि आपको कैसे सर्च करना है, कैसे आपको पता चलेगा वैकेंसी का। तो सबसे पहले आपको गूगल पे जाना है। गूगल पे आप टाइप करेंगे SOMERVILLE school Vasundhara enclave Delhi. First जो लिंक रहेगा आपका ये वाला, पहली जो इनकी वेबसाइट है ये फर्स्ट लिंक पर है, ऑफिशियल पेज है। तो पहले लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपके पास ये पेज जो है ओपन होगा मेन स्कूल का। अब यहाँ पे आप नोटिस करेंगे साइड में लिखा हुआ है वैकेंसी, यहाँ लिखा हुआ है वैकेंसी। आप वैकेंसी पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप जैसे ही वैकेंसी पे क्लिक करेंगे तो आपके पास जो है इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा वैकेंसी। आप जैसे इसको स्क्रॉल करेंगे ऊपर की तरफ तो ये आपके पास वैकेंसी की जो है डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। तो सबसे पहले यहाँ पे बात करें तो पोस्ट है VICE-PRINCIPAL, फर्स्ट नंबर पे VICE-PRINCIPAL। अब जो कैंडिडेट VICE-PRINCIPAL के लिए अप्लाई करना चाहते तो यहाँ पे लिखा हुआ है Christian candidate only. Post graduate क्या क्वालिफिकेशन एलिजिबिलिटी होनी चाहिए इस पोस्ट के लिए? Post graduate BEd MEd with five year experience as a PGT, यानी कि आप पोस्ट ग्रेजुएट होने चाहिए, मास्टर किसी भी सब्जेक्ट में, सब्जेक्ट का कोई इशू नहीं है कि, कि आप किससे हैं। बीएड आपके पास, बीएड और एमएड कोई भी एक आपके पास हो, या तो आपने बीएड किया हुआ है या फिर एमएड हो, with five year teaching experience in PGT post, यानी कि पांच साल आपने एज ए PGT टीचर कहीं पर काम किया हुआ होना चाहिए। Previous administrative experience is desirable, यदि आप कहीं एडमिनिस्ट्रेशन फील्ड में पहले थे तो वो आपका डिजायरेबल है, आप यहाँ पे लगा सकते हैं। तो ये था VICE-PRINCIPAL के लिए एलिजिबिलिटी, इसको फुलफिल करते हैं तो आप इनका फॉर्म फिल कर लीजिए। सेकेंड नंबर पे है PGT biology, MSc biology, BEd, five year experience, ये आपके पास होना चाहिए PGT बायोलॉजी के लिए। MSc in biology, BEd plus में बीएड हो और उसके साथ फाइव ईयर का आपके पास टीचिंग का एक्सपीरियंस हो। आपकी जो एज है बिलो थर्टी सिक्स, यानी कि मैक्सिमम एज जो है यहाँ पे वो थर्टी सिक्स है, आप ज्यादा से ज्यादा छत्तीस साल तक यहाँ अप्लाई कर सकते हैं, उससे अबव एज में नहीं, मिनिमम कोई भी हो। नेक्स्ट है थर्ड प्राइमरी कोऑर्डिनेटर हेडमिस्ट्रेस। तो प्राइमरी कोऑर्डिनेटर के लिए है यहाँ पे Christian candidate also, post sorry only post graduate होने चाहिए, BEd, five year experience, PGT, TGT, prior administrative experience is desirable. तो ये है आपके लिए प्राइमरी कोऑर्डिनेटर हेडमिस्ट्रेस जो भी है दोनों में से किसी भी एक के लिए। तो ये है आपका, यहाँ पे भी आप मास्टर्स होने चाहिए, बीएड भी आपके पास कंप्लीट होनी चाहिए, साथ में आपको पांच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए एज ए TGT टीचर या फिर एज ए PGT टीचर, जो भी आपके पास हो वो चलेगा।
Prior administrative experience is desirable, ये वाला एक्सपीरियंस यहाँ भी डिजायरेबल रहेगा जैसे कि VICE-PRINCIPAL पोस्ट पे था। नेक्स्ट है फोर्थ नंबर पे TGT साइंस। TGT साइंस के लिए आपके पास या तो एमएससी हो या फिर बीएससी हो, उसके साथ एमएससी बीएससी कोई एक हो, मतलब ग्रेजुएट आप होने चाहिए TGT पोस्ट के लिए, साथ में BEd specialising physics chemistry bio, यानी कि आपके बीएड में फिजिक्स केमिस्ट्री बायो यानी साइंस से आपकी बीएड होनी चाहिए। सीटेट लेवल 2 पास्ट, यानी आपने एक central teacher eligibility test paper 2 pass किया हुआ होना चाहिए, क्वालिफाई होना चाहिए, मिनिमम 5 ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए एंड जो आपका एज क्राइटेरिया यहाँ पे रहेगा वो है 30 ईयर्स, 30 साल की उम्र तक यहाँ TGT पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। PGT पोस्ट के लिए 36 ईयर है। नेक्स्ट है इसमें TGT हिंदी। TGT हिंदी के लिए MA Hindi, BA honours Hindi से जो बीए ऑनर्स प्लस में बीएड, मतलब कि मास्टर डिग्री या फिर ग्रेजुएशन दोनों में से एक हो, या तो एमए ऑनर्स एमए हिंदी हो आप या फिर बीए ऑनर्स हिंदी हो, साथ में आपके पास बीएड होना चाहिए। उसके बाद आपका सीटेट लेवल 2 पास होना चाहिए, 5 ईयर का आपके पास टीचिंग का एक्सपीरियंस होना चाहिए एंड जो आपकी एज है वो 30 ईयर्स ही यहाँ पर होनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं। नेक्स्ट है TGT मैथ। TGT मैथ के लिए आपके पास जो एजुकेशन होनी चाहिए, क्वालिफिकेशन एमए एमएससी मैथ, या तो आप एमए मैथ हो या फिर एमएससी मैथ हो, साथ में आपके पास बीएड पास यानी बीएड आपका कंप्लीट हो and CTET level 2, CTET level 2 का पेपर आपका क्वालिफाई होना चाहिए, मिनिमम 5 ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए टीचिंग का एंड एज जो है वो 30 ईयर। TGT के लिए हर जगह 30 ईयर एज यहाँ पे रिक्वायरमेंट है, मैक्सिमम एज है ये दोस्तों, मिनिमम नहीं मैक्सिमम एज है। Indian music teacher, Indian music teacher के लिए बीए या फिर MA in Indian music, minimum 5 year experience and age 30 years. Next है PRT हिंदी। PRT हिंदी के लिए आपके पास या तो एमए हिंदी हो या फिर बीए ऑनर्स हिंदी हो, साथ में बीएड होना चाहिए एंड सीटेट लेवल 1। यहाँ बात हो रही है PRT की, तो सीटेट पेपर 1 आपका क्वालिफाई होना चाहिए, मिनिमम 3 ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए आपका टीचिंग का, साथ में आपकी जो एज है वो 30 ईयर्स ही यहीं पर है, मैक्सिमम 30 ईयर जैसे TGT में है उसी तरह PRT के लिए भी मैक्सिमम एज क्राइटेरिया 30 ईयर है। नेक्स्ट है प्री स्कूल टीचर, नहीं सॉरी, नेक्स्ट है PRT इंग्लिश। PRT इंग्लिश के लिए एमए इंग्लिश या फिर बीए ऑनर्स इन इंग्लिश हो, साथ में आपका बीएड पास होना चाहिए एंड सीटेट लेवल 1। PRT की बात है तो सीटेट का पेपर 1 आपका क्वालिफाई होना चाहिए, मिनिमम 3 ईयर का एक्सपीरियंस होना चाहिए एंड एज 30 ईयर।
नेक्स्ट है pre primary teacher. Pre primary teacher के लिए बीए, बीएड, नर्सरी और NTT from recognised institute and minimum three year experience in teaching pre school और नर्सरी। एज जो रहेगी वो है थर्टी ईयर, यानी कि मैक्सिमम एज यहाँ भी थर्टी ईयर है। तो ये थी SOMERVILLE SCHOOL VASUNDHARA ENCLAVE DELHI की तरफ से जो वैकेंसी आई है। आप जो भी स्टूडेंट यहाँ टीचिंग की जॉब पाना चाहते हैं, बहुत अच्छा पे स्केल यहाँ पे दिया जा रहा है, तो फटाफट आप अपना फॉर्म अप्लाई कर लीजिए। ये आपकी क्वालिफिकेशन और रिक्वायरमेंट है, एज भी यहाँ पर है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन का क्राइटेरिया भी यहीं पर दिया हुआ है, क्या एक्सपीरियंस चाहिए वो भी यहीं पर दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप जैसे इन सब डिटेल में जहां भी आपको अप्लाई करना है, क्लिक फॉर रजिस्ट्रेशन फॉर्म, इस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास इस तरह का फॉर्म जो है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है SOMERVILLE SCHOOL, एड्रेस है VASUNDHARA ENCLAVE DELHI, application online application registration form, staff recruitment, ये आपकी रजिस्ट्रेशन डेट है। यहाँ पे आप फॉर्म फिल करना आपको स्टार्ट करना है, कंप्लीट एंड तक फॉर्म फिल करके सबमिट आप कर दीजिए। यहाँ पे ये पोस्ट दी हुई है, VICE-PRINCIPAL है, PGT है, प्राइमरी है, TGT है, जो भी सब्जेक्ट है, PRT है। तो इसमें से जो भी आप पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो सिलेक्ट कीजिए और अपना फॉर्म को फिल कर दीजिए। ये था आपकी आज की वीडियो की वैकेंसी की अपडेट। आई होप आपको समझ में आई होंगी। फटाफट से आप अपने फॉर्म अप्लाई कर लीजिए। 10 अक्टूबर जो है वो लास्ट डेट है, उससे पहले पहले जो भी स्टूडेंट टीचिंग के लिए अपने इंतजार कर रहे थे वो अपने फॉर्म को फिल कर दीजिए। Thank you.